साथियों, अगर सामान्य जन की सुविधा प्राफिक्ता हो और विकास का लक्ष अटल हो तो नए रास्ते बनी जाते हैं। मजुली और नेमाती के बीच रोपेक्ट सिवा ऐसा ही एक रास्ता है। इससे अब आपको सडक के रास्ते करीब सबाद 400 किलोमेटर गुम कर आने की जरुवत नहीं पड़ेगी। अब आप रोपेक्ट से सिरफ 12 किलोमेटर का सफर करते हुए अपनी साइकील, स्कूटर, बाई क्या कार को जहाज में ले जा सकते हैं। इस रास्ते पर जो दो जहाज चलाए जा रहे हैं, वो एक बार में करीब सोला सो यात्री और दर्जनों वहानों ले जा पाएंगे। ऐसी ही सुविधा अब गुहाटी के लोगों को भी मिलेगी। अब उत्तरी और दक्षिन गुहाटी के बीच की दुरी चालिस किलोमेटर से कम होकर सिरफ तीन किलोमेटर तक सिमिट हो जाएगी। इसी तरह दुपरी और हत्सिंगी मारी के बीच इसकी दुरी करीब सबाद 200 किलोमेटर से कम होकर के 30 किलोमेटर तक रह जाएगी। साथियों, हमारी सरकार द्वारा सिर्फ जलमारगी नहीं बनाए जा रहे हैं, बल्कि इनका उपयोग करने वालों को सतिक जानकारी भी मिले। इसके लिए भी आज e-Portal लॉंच किये गए हैं। कार D-Portal से नेशनल वाटरवे सभी कारगो और कुछ से जुड़े ट्रैफिक डेटा को रियल टाइम पर कलेक करने में मदद मिलेगी। इसी तरह पानी पॉर्टल पानी पॉर्टल नौचालन के अलावा वाटरवे के इंफार्स्रेक्टर से जुड़ी जानकारिया भी देगा। G.I.S. अधारित भारत में पॉर्टल उन लोगों की मदद करता है जो यहां गूमने फिरने या व्यापार कारोबार के लिए आना चाहते हैं। आत्मनिर पर भारत के लिए मल्टी मोडल कनेक्टिविटी का देश में विकास हो रहा है असम उसका बहतरी उधारन होने वाला है।